जब भी आप शोरूम में tile लाने जाते हो तो आप वहाँ पे जाके डिज़ाइन या टाइल्स को देख के बहुत सारी ऐसी tile लगी होती है, उनको देख आप कंफ्यूज हो जाते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए सिर्फ आपको कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए बनाई है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जो सारी प्रॉब्लम है आपको जो टाइल्स लाने जाती हो आपको दिक्कत आती है रेट के बारे में, डिज़ाइन के बारे में और साइज़ के बारे में, तो इन सारी दिक्कतों को आपको एक सामने दिखाएंगे कि दोस्तों किस प्रकार से आपको टाइल्स लेनी है, कितने साइज़ की tile लेनी है और किस रेट तक की आपकी tile लेनी है। क्योंकि दोस्तों इन सारी चीज़ों को सोचने के लिए आप शोरूम में जाते हो, एक या दो घंटा ख़राब हो जाता है, फिर वह शोरूम वाला जो tile दिखाता है उनको लगता है कि इसको कुछ पता नहीं है, तो इसको जो टाइल्स बीस रुपये स्क्वायर फुट की होती है वो आपको पच्चीस रुपये स्क्वायर फुट की बता देते हैं या तीस रुपये स्क्वायर फुट की बता देते हैं, लेकिन आपको रेट का पता नहीं होने की वजह से आपके गलत फ़ायदे उठाए जाते हैं और आपसे टाइल्स के दुगने रुपये आपको वसूल किए जाते हैं। तो इसीलिए आपको बताएंगे कि आपको जो कितने प्रकार की जो tile आती है और किस रेट की आती है, किस डिज़ाइन में आपको घर की फ्लोरिंग के लिए tile लेनी है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देंगे ताकि आपको न तो ज़्यादा पैसे देने पड़े शोरूम वाले को और न ही अपनी जो टाइल्स है वो ख़राब आए, डिज़ाइन भी आपकी जो फ्लोरिंग की है लुक भी अच्छा आए। तो इसके लिए हम इस वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिए, भी आपको समझाएगा कि ये वीडियो हमें किस प्रकार से हमें सोच के टाइल्स लेनी चाहिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आप जब भी अपने घर की फ्लोरिंग के लिए tile लाना चाहते हो तो आपको कितने बाई कितने की tile लेनी है और किस डिज़ाइन में लेनी है। अगर आपके घर का एरिया जो आपकी जो लॉबी हो गई, जिस प्रकार से बड़ा हॉल हो गया, उसके tile उसके लिए आपको tile लेनी है और उसको जो बड़ा हॉल है या बड़ा लॉबी है उसको छोटा दिखाना है तो आपको डिज़ाइन में tile लेनी है। अगर आपके जो छोटा एरिया है, जैसे आपका किचन हो गया या आपकी जो छोटा रूम हो गया, उसको बड़ा दिखाने यानी साइज़ में दिखाना है तो आपको नॉर्मल डिज़ाइन में आपको टाइल्स लेनी है और इसके लिए tile आपको लेनी है विट्रीफाइड tile है, क्योंकि दोस्तों सिरेमिक tile होती है जो दीवार के लिए होती है सिर्फ, क्योंकि दोस्तों ये फ्लोरिंग के लिए भी बनी होती है, लेकिन इसमें फ्लोरिंग में जो टाइल्स होती है इसकी उम्र नहीं होती है, आपको दस साल से आपको ये tile सिरेमिक होती है वो नहीं चलेगी। जो विट्रीफाइड tile होती है गारंटेड वो ब्रांडेड tile होती है और इसमें बैंड भी बहुत कम आता है, इसकी वजह से आपको फ्लोरिंग में tile ये जो विट्रीफाइड tile आती है आपको लगानी है। आप दो बाई चार की भी tile लगा सकते हो, जो इस प्रकार से आपका हॉल है जो बड़ा है जिस पर बीस बाई बीस का या पंद्रह बाई पंद्रह का जो हॉल है आप दो बाई चार की tile लगा सकते हो। आपका दस बाई दस का या नौ बाई नौ का जो रूम है आपको उसमें आपको दो बाई दो की या सोलह बाई सोलह की टाइल्स है वो लगा सकते हो। क्योंकि दोस्तों जो टाइल्स आती है वो हर जगह आपके जो डिज़ाइन होती है उसके हिसाब से लगाई जाती है या आपके जो रूम का साइज़ है उसी के हिसाब से भी tile लगाई जाती है। अगर आपका रूम है जो नौ फुट का है तो आपके जो टाइल्स की जो साइज़ आता है उसी के हिसाब को आपको लगाना है। क्योंकि दोस्तों अगर आपके रूम में जो जिस प्रकार से एक इंची का दो इंची का जो साइड में जो पीस आता है, इसकी वजह से आपकी जो रूम की जो फिनिश होती है, आपकी डिज़ाइन होती है वो सारे रूम की ख़त्म हो जाती है। इसके लिए आपको जो आपका रूम है, आपका रूम का साइज़ है, उसी के हिसाब से आपको साइज़ के हिसाब से tile लेनी है, ताकि आपका जो रूम है पूरा एक्टिव दिखे और आपको जो टाइल्स है वो अच्छी तरह से सेट हो सके। अगर आपको किचन में tile लेनी है तो किचन में आपको वॉल tile लेनी है तो सिरमिक tile लेनी है, आपको सोलह बाई यानी कि अट्ठारह इंची की आती है, अट्ठारह जिस प्रकार सोलह इंची की आती है, अठारह इंची आती है, एक फुट के लिए आती है, तो फुट बाई डेढ़ फुट के आप tile ले सकते हो। आपको बाथरूम में tile लेनी है तो सिरमिक tile ले सकते हो, फुट बाई डेढ़ फुट tile ले सकते हो। अगर आपको जिस प्रकार बेडरूम में tile लेनी है तो आपको बड़ा बेडरूम है तो आपको दो बाई चार की tile ले सकते हो। आजकल जो जिस प्रकार से मार्केट में ढाई बाई पाँच की आती है, चार बाई आठ की tile आती है, बहुत सारी ऐसी tile आती है। लेकिन आपको जिस प्रकार से आप मिस्त्री लगवाता है तो मिस्त्री के लगाने पर टाइल्स की बात होती है, जिस प्रकार आपको कितनी मजबूती से tile लगाता है, जिस प्रकार से आप केमिकल में लगवा रहे हो या नीचे रेती या सीमेंट बजरी में लगवा रहे हो, उस पर डिपेंड करता है कि आपकी टाइल्स की उम्र कितनी है, कितनी उम्र जो टाइल्स आपको चलेगी ये। तो इस पर आपको क्या करना है कि जिस प्रकार छोटी टाइल्स होती है वो आपकी जो लाइफ होती है टाइल्स की बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि दोस्तों जो टाइल्स छोटी होती है इसके नीचे आप एक तो लगाने में फ़ायदे होते हैं या आसानी से लग जाती है, लेकिन इसके नीचे जो जो टाइल्स खाली होने की संभावना है वो कम हो जाती है। बड़ी टाइलें होती है तो इसके नीचे न तो पूरा जो सीमेंट है अच्छी तरह से सेट हो पाती है और न ही ये इसमें जो tile है वो अच्छी तरह से पैक हो सकती है। आपको बाथरूम में फर्श की tile लेनी है तो आपको मैट फिनिशिंग वाली tile लेनी है, क्योंकि दोस्तों ये tile फिसलनी होती है, तो इसके लिए आपको मैट फिनिशिंग वाली tile होती है सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा। दीवार में आप किसी भी प्रकार की डिज़ाइन है तो डिज़ाइन में tile ले सकते हो। और इसकी बात कर ले और बात कर लेते हैं इस टाइल्स की रेट के बारे में। दो बाई दो की टाइल्स होती है तो आपको मार्केट में तीस रुपये स्क्वायर फुट से लेके आपको पचास रुपये स्क्वायर फुट के बीच मिल जाएगी। और दो बाई चार की tile होती है तो आपको पैंतीस रुपये स्क्वायर फुट के हिसाब से या उससे ज़्यादा साठ रुपये स्क्वायर फुट के आपको जिस प्रकार से कंपनी पर डिपेंड करता है कि कितना माल अच्छा है, कितना जो क्वालिटी है माल की, किस डिज़ाइन में है, तो उस पर निर्भर करता है कि माल जो डिज़ाइन है टाइल्स की तो उस पर निर्भर करता है कितने रेट में tile आ रही है। और आपको बाथरूम के लिए या किचन के लिए जो फुट बाई डेढ़ फुट की tile लेनी है, डिज़ाइन में लेनी है, तो आपको पच्चीस रुपये से लेके आपको पचास रुपये स्क्वायर फुट के हिसाब से मिल जाएगी। क्योंकि दोस्तों ये भी कंपनी पर डिपेंड करता है कि आपकी जो टाइल्स है उसमें ब्रांड आ रहा है या आपकी टाइल्स है नॉन ब्रांडेड है, तो उस पर निर्भर करता है कि टाइल्स की क्वालिटी क्या है। तो तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगी तो video like comment and share करना, और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का घंटा जरूर दबा दीजिए।